Hello friends, welcome to my YouTube channel. My name is Harjeet Kaur. आज हम डिस्कस करेंगे फिफ्थ ऑफ दिसंबर के डेली करंट अफेयर क्वेश्चंस। तो अगर आपको इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए आप मेरा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो शुरू करते हैं, शुरुआत करते हैं इम्पोर्टेंट डेज से। फिफ्थ ऑफ दिसंबर को आते हैं दो इम्पोर्टेंट डेज। एक तो आता है इंटरनेशनल वॉलंटियर डे और दूसरा आता है world soil day. International volunteers day हम सेलिब्रेट करते हैं कि जो हमारे वॉलंटियर्स है या ऑर्गेनाइजेशंस है जो अपना काम कर रही है कम्युनिटीज़ के लिए, सोशल वर्क कर रही है, तो उनसे रिलेटेड ये डे होता है। और इसका थीम क्या है? इसका थीम है diverse volunteers stronger communities. Diverse volunteers stronger communities इसका थीम है। वर्ल्ड सॉइल डे, सॉइल को किस तरह से हम हेल्दी रख सकते हैं, सॉइल पोल्यूशन को रोक सकते हैं, सॉइल इरोजन को रोक सकते हैं, उससे रिलेटेड डे है और इसका थीम है caring for soils, measure, monitor and manage, right. Next हम रिवीजन पॉइंटर से एक बार देख लेते हैं। कल जो हमने करंट अफेयर्स पढ़े थे तो वन लाइनर जैसे उसको मैंने पहले आपको डाल दिया है सो that कि रिवाइज करना इजी हो जाए। यूपी के अंदर सेवेंटी सिक्स्थ डिस्ट्रिक्ट अनाउंस कर दिया गया है, कौन सा है? महाकुंभ मेला। आंध्र प्रदेश के अंदर जो जुडिशियल ऑफिसर्स है उनकी रिटायरमेंट एज को बढ़ा दिया गया है फ्रॉम 60 टू 61 इयर्स। अमर सिंह चमकीला जो मूवी है इसने जीता है best film award in fifth Filmfare OTT awards. Justice Murdu Nirupa Bidushini Fernando ये बनी है श्रीलंका की फोर्टी एट्थ चीफ जस्टिस और second female chief justice Sri Lanka की। आईएसए ने एक एग्रीमेंट साइन करा है इंडिया के साथ, किस पे? सोलर प्रोजेक्ट पे। कहाँ पे लगाने हैं? पैसिफिक आइलैंड्स पे। फिजी हो गया, कॉमरोस हो गया, मेडागास्कर, सेशल आइलैंड, तो इन आइलैंड्स पे सोलर प्रोजेक्ट पे काम करेगा अब इंडिया एंड आईएसए दोनों मिलकर, international solar alliance. UNCCD, United Nation Convention to Combat Desertification, इसकी हुई है कॉप 16, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी सिक्सटीन्थ एडिशन की हुई है। कहाँ पे? रियाद के अंदर चल रही है। सेकेंड दिसंबर को शुरू हुई थी, थर्टीन तक चलेगी और इसका थीम है आर लैंड आर फ्यूचर। एक साइबेरियन क्रेन है, नाम है साइबेरियन डिमोइजल क्रेन सुकपाक, तो इसने एक रिकॉर्ड बनाया है कितना? 3676 किलोमीटर का। तो 3676 किलोमीटर ये उड़कर फ्रॉम साइबेरिया से राजस्थान माइग्रेट हुई है, राइट। एस्ट्राव्यू क्या है ये एस्ट्राव्यू? ये एक कमर्शियल सैटेलाइट इमेजरी सर्विस है जिसको लॉन्च किसने करा है और इसको लॉन्च करा है ध्रुवा स्पेस ने, जो कि एक हैदराबाद बेस्ड कंपनी है। अर्जुन एरिगैसी, अर्जुन एरिगैसी ने एक रिकॉर्ड सेट करा है। ये सेकंड इंडियन बने हैं जिन्होंने 2800 ELO रेटिंग को ब्रीच करा है। फर्स्ट कौन थे? फर्स्ट थे विश्वनाथन आनंद जी। पीवी सिंधु और लक्ष्य सेन, इन्होंने जीता है Syed Modi India international badminton tournament. कहाँ पे हुआ था? लखनऊ के अंदर, राइट। तो ये थे हमारे कुछ रिवीजन पॉइंटर्स। अब हम चलते हैं आज के क्वेश्चंस पे। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है mission Arun Himveer. Arun Himveer mission launch किया गया है, कौन सी स्टेट का है? अब नाम से ही पता चल रहा है अरुण तो अरुणाचल प्रदेश का होगा। तो अरुण हिमवीर कौन सी स्टेट में लॉन्च किया गया है? अरुणाचल प्रदेश के अंदर लॉन्च किया गया है। और वहां पे एक एमओयू साइन हुआ है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ है, किसके बीच में? अरुणाचल प्रदेश और आईटीबीपी के बीच में, Indo Tibet, Indo Tibetan border forces, border police ITBP के बीच में और अरुणाचल प्रदेश के बीच में एक एमओयू साइन हुआ है, जिसके अकॉर्डिंग, जिसके अकॉर्डिंग के जितने भी फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, डेयरी प्रोडक्ट्स या पोल्ट्री प्रोडक्ट्स जा रहे हैं आईटीबीपी के अंदर, वो कहाँ से जाएंगे? वो सारी की सारी सप्लाई जाएगी अब अरुणाचल प्रदेश से, राइट। नेक्स्ट है हांडीगोडू डिजीज। हांडीगोडू डिजीज ये कौन सी स्टेट से रिलेटेड है? तो हांडीगोडू डिजीज रिलेटेड है कर्नाटका स्टेट से। कर्नाटका के अंदर एक विलेज है जिसका नाम है हांडूगोडू, हां-, हांडीगोडू विलेज। तो उसी विलेज से ये हांडीगोडू डिजीज की शुरुआत हुई है, तो इसीलिए इसका नाम रखा गया है हांडीगोडू डिजीज। इसमें होता क्या है, ये इफेक्ट करती है बोन्स को और जॉइंट्स को। बोन्स और जॉइंट्स जो है वो वीक हो जाते हैं, हड्डियां टेढ़ी होनी शुरू हो जाती है और ये एक इनहेरिटेंस डिजीज है, इनहेरिटेड है, आगे की आगे, अ, जो है पास ऑन होती जाती है। और इससे क्या होता है कि जो आने वाली जनरेशन है, जैसे बच्चे हैं, तो बच्चों में ड्वार्फिज्म आना शुरू हो जाता है, हाइट नहीं बढ़ती हांडीगोडू डिजीज की वजह से। तो फिलहाल के, के लिए कर्नाटका के दो डिस्ट्रिक्ट में ये जो हांडीगोडू डिजीज है वो देखी गई है। कौन-कौन से है? एक तो है शिमोगा, शिमोगा डिस्ट्रिक्ट है और दूसरा है चिकमंगलूर, राइट, चिकमंगलूर डिस्ट्रिक्ट है। तो ये दो डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये जो, अ, डिजीज है वो पाई गई है। नेक्स्ट है recently UNESCO declared which state as the top tourism spot. Top tourism spot UNESCO ने इंडिया की कौन सी स्टेट को डिक्लेयर किया है? तो वो डिक्लेयर किया है वेस्ट बंगाल को। कौन सी स्टेट को? वेस्ट बंगाल को।
नेक्स्ट है world maritime technology conference. World maritime technology conference हुई है रिसेंटली, कहाँ पे हुई है? तो ये इंडिया के अंदर हुई है, चेन्नई में। इंडिया में कहाँ पे? चेन्नई में। ये हर तीन साल बाद होती है, तीन साल में एक बार ये world maritime technology conference conduct करवाई जाती है। इंडिया में इस बार पंद्रह साल के बाद कंडक्ट करवाई गई है, आफ्टर फिफ्टीन इयर्स इंडिया के अंदर इस साल ये हुई है। फोर्टी, सॉरी, फोर्थ ऑफ दिसंबर को शुरू हुई थी, सिक्स्थ ऑफ दिसंबर तक ये चलेगी। तीन साल में एक बार होती है इंडिया के अंदर, पंद्रह साल के गैप के बाद अब इंडिया इसको होस्ट कर रहा है। और ये जो ऑर्गेनाइजेशन है वर्ल्ड मैरीटाइम टेक्नोलॉजी कॉन्फ्रेंस, इसके अंदर 21 मेंबर्स है। कितने मेंबर्स की ऑर्गेनाइजेशन है ये? 21 मेंबर्स की ऑर्गेनाइजेशन है। लास्ट ये जो हुई थी होनी 21 में थी, लेकिन 2021 के अंदर कोरोना चल रहा था, जिसके चलते हुए इसको आगे पोस्टपोन कर दिया था। तो अब ये हुई थी 2022 के अंदर, लास्ट हुई थी 2022 में और इस साल हुई है 2024 में, राइट। नेक्स्ट है which company has launched its water transport service on Dal Lake in Srinagar. Dal Lake Srinagar में कौन सी कंपनी है जिसने वाटर ट्रांसपोर्ट सर्विस शुरू करी है? वाटर ट्रांसपोर्ट सर्विस, जैसे हमने कहीं जाना होता है हम टैक्सी बुक करते हैं ना, कैब बुक करते हैं, तो सेम अब डल लेक पे भी वाटर ट्रांसपोर्ट सर्विस जो है शुरू कर दी गई है। कौन सी कंपनी ने लॉन्च करी है? तो इसको लॉन्च करा है उबर ने। ये रहा, ये शिकारा जो है ना ये उबर की है, तो अब ये जो शिकारा है ये भी उबर जो है कंट्रोल करेगी डल लेक पे, राइट। तो उबर ने अपनी ये चलानी वहां पे वाटर ट्रांसपोर्ट सर्विस चलानी शुरू कर दी है। नेक्स्ट है अर्जुना अवार्डी राज मनचंदा। कौन है? Raj Manchanda, who passed away recently was related to which sport? Raj Manchanda ji कौन सी गेम से रिलेटेड है? रिसेंटली इनकी डेथ हो चुकी है, अर्जुना अवार्ड से इनको सम्मानित किया जा चुका है। तो ये है फेमस स्क्वैश प्लेयर थे। कौन थे ये? फेमस स्क्वैश प्लेयर थे। नेक्स्ट है Vijay Shankar. Vijay Shankar who passed away recently was a famous. Vijay Shankar कौन थे? तो विजय शंकर जो थे ये एक फेमस सीबीआई के डायरेक्टर रह चुके हैं, फॉर्मर डायरेक्टर थे सीबीआई के। आरुषि मर्डर केस आपने सुना होगा जिसपे तलवार मूवी भी बनी है, तो वो जो केस था वो इन्हीं के टाइम पे आया था, विजय शंकर जी के टाइम पे। 2005 से लेकर 2008 तक ये सीबीआई के डायरेक्टर रह चुके हैं, राइट। नेक्स्ट है which of the following is the Oxford's word of the year. Oxford's word of the year कौन सा वर्ड है? इससे पहले आपने हमने एक और वर्ड पढ़ा था, कॉलिंस डिक्शनरी का word, right. Collins word of the year. Collins word of the year कौन सा था? तो वो था ब्रैट। ब्रैट का मतलब क्या होता है? एक कॉन्फिडेंट वुमेन, एक पॉजिटिव वे में यहाँ पे इन्होंने इसको एक्सप्लेन करा था Collins word of the year को।
अब Oxford's word of the year कौन है, कौन सा है? वो है brain rot. Oxford's word of the year है ब्रेन रॉट। इसमें क्या होता है, इसमें कई बार हम सेम चीज बार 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 देखे जाते हैं तो उससे ये होता है ब्रेन रॉट, एक तरह से दिमाग में कीड़ा लग जाता है, ब्रेन रॉट। जैसे आजकल टेक्नोलॉजी का जमाना है, रील्स इतनी सारी चलती है, कई बार क्या है कि सेम ही तरह की रील्स हम बार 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 वो स्क्रॉल करते जाते हैं, तो उससे ये होता है ब्रेन रॉट। नेक्स्ट है which country's president declare emergency martial law. Emergency martial law कौन सी कंट्री में डिक्लेयर किया गया है? तो इसको डिक्लेयर किया गया है साउथ कोरिया के अंदर। कहाँ पे? साउथ कोरिया में। अब साउथ कोरिया में जब गवर्नमेंट बनी थी तो उसमें क्या हुआ था, उसमें जो रूलिंग गवर्नमेंट थी ना वो बहुत ही कम मार्जिन से जीती थी, तो इतना ज्यादा मार्जिन नहीं था। तो वहां पे अपोजिशन भी स्ट्रांग थी, मार्जिन ज्यादा ना होने की वजह से जो अपोजिशन थी साउथ कोरिया में काफी स्ट्रांग थी। अब जो अपोजिशन वाले थे वो नॉर्थ कोरिया के साथ अपना जो था रिलेशन बना रहे थे, तो जिसके चलते हुए प्रेसिडेंट को जो सिचुएशन थी, साउथ कोरिया के जो प्रेसिडेंट है उनको सिचुएशन जो थी वो धीरे धीरे ऐसे लगा कि खराब हो रही है, जिसके चलते हुए साउथ कोरिया के जो प्रेसिडेंट है उन्होंने लगा दिया है emergency martial law. Martial law क्या होता है? मिलिट्री लॉ, जो मिलिट्री रूल शुरू हो जाता है। वैसे तो अब पार्लियामेंट में सारे काम होते हैं, तो मार्शल लॉ के अंदर क्या होता है कि कंट्री का पूरा का पूरा जो भी सिस्टम होता है वो कौन देखता है? मिलिट्री देखती है। यहाँ पे फंडामेंटल राइट्स वगैरह जो होते हैं वो सारे के सारे खत्म कर दिए जाते हैं जब मिलिट्री लॉ अप्लाई होता है, राइट। नेक्स्ट है high energy stereoscopic system. High energy stereoscopic system observatory is situated in which country? HESS observatory कौन सी कंट्री में है? तो रिसेंटली जो HESS के साइंटिस्ट है ना, उन्होंने बहुत ही हाई एनर्जी की कॉस्मिक रेज को डिटेक्ट करा है, जिसकी वजह से ये न्यूज में है। तो कहाँ पे है ये? तो ये है नामीबिया के अंदर। कहाँ पे है? नामीबिया के अंदर। नामीबिया अफ्रीका कॉन्टिनेंट में पड़ता है, तो नामीबिया के अंदर है high energy stereoscopic system observatory. तो यहाँ पे अलग-अलग कंट्रीज के साइंटिस्ट आते हैं और जो भी अपना स्टडी है वो करते हैं, राइट। नेक्स्ट है 2024 Asian e sport games held in. E sports games हुई है 2024 की Asian e sports games. E sports games होती है जो ऑनलाइन गेम्स होती है, तो ये कहाँ पे हुई है? ये हुई है बैंकॉक के अंदर। कहाँ पे? बैंकॉक के अंदर ये गेम्स कंडक्ट करवाई गई थी। तो इसके अंदर इंडिया के जो पवन काम्पेली है, कवन, पवन काम्पेली जो है, इन्होंने जीता है ब्रॉन्ज मेडल ई फुटबॉल में। कौन सी गेम में? ई फुटबॉल के अंदर इन्होंने जीता है ब्रॉन्ज मेडल इंडिया के पवन काम्पेली ने, right. So that's all for today. Hope you like this video. Thank you. Bye bye and have a nice day.